नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों 26 मई को लग रहा है साल का पहला चंद्र ग्रहण और इन चार राशियों के लोग इससे प्रभावित हो सकते हैं, इसीलिए सतर्क रहें। दोस्तों, इस साल का पहला चंद्र ग्रहण 26 मई को लगने जा रहा है। Jyotish Shastra के अनुसार ये चंद्र ग्रहण उपछाया चंद्र ग्रहण होगा और उपछाया चंद्र ग्रहण होने के कारण इसका कोई सूतक काल नहीं होगा। हालांकि चंद्र ग्रहण के कारण राशियों पर प्रभाव देखने को मिलेगा। कुछ राशियों पर इसका अच्छा और कुछ राशियों पर इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा। किन राशियों पर चंद्र ग्रहण का बुरा असर पड़ने वाला है, ये जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि ग्रहण कब और कितने बजे लगने वाला है। दोस्तों, भारतीय समय के अनुसार ये चंद्र ग्रहण 26 मई 2021 को दोपहर दो बजकर सत्रह मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर उन्नीस मिनट पर समाप्त होगा। दिन में लगने के कारण ये चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, लेकिन इससे चार राशियों पर बेहद ही बुरा प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन चार राशियों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, वृश्चिक राशि। दोस्तों, वृश्चिक राशि पर चंद्र ग्रहण का सबसे बुरा असर पड़ेगा। ग्रहण के चलते इस राशि के जातकों का कार्य सफल नहीं होगा। जो भी कार्य ये शुरू करेंगे उसमें बाधाएं उत्पन्न होगी। इसके अलावा किसी से वाद विवाद भी हो सकता है। कैरियर को लेकर भी चिंता हो सकती है और नौकरी तक जा सकती है। परिवार के सदस्यों की सेहत भी खराब हो सकती है। इस राशि के लोग अगर कोई नया काम शुरू करने की सोच रहे हैं तो उसे कुछ समय के लिए टाल देना चाहिए। नंबर दो, मिथुन राशि। दोस्तों, Jyotish Shastra के अनुसार चंद्र ग्रहण का बुरा प्रभाव मिथुन राशि पर भी देखने को मिलेगा। इस राशि के जातकों की सेहत खराब हो सकती है और मानसिक तनाव से गुजरना पड़ सकता है। परिवार के लोगों के साथ उनके संबंध खराब हो सकते हैं और छोटे भाई बहनों से विवाद हो सकता है। चंद्र ग्रहण के दौरान अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें और किसी से भी बहस ना करें। इस दौरान किया गया कोई भी विवाद आपको नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर तीन, सिंह राशि।
दोस्तों, सिंह राशि के जातकों के प्रेम जीवन पर इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव अधिक देखने को मिलेगा। जीवन साथी के साथ उनके लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। इसके अलावा परिवार का माहौल भी खराब हो सकता है। माता-पिता से किसी मामले पर मत भिन्नता हो सकती है। करियर में रुकावट आ सकती है और सफल हो रहा कार्य भी असफल हो सकता है। नंबर चार, कुंभ राशि। दोस्तों, Jyotish Shastra के अनुसार चंद्र ग्रहण के दौरान कुंभ राशि के जातकों की सेहत खराब हो सकती है और इन्हें सिर दर्द की परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और पैसों से जुड़े मामलों में इनका नुकसान हो सकता है। वाहन चलाने में सावधानी रखें। इस दौरान कोई भी बड़ा फैसला लेने से बचें। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हमारी सभी वीडियोस को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।